आज मंगलवार का दिन है और सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। आप सभी को सरलतम तरीके से देर रात्रि हनुमान जी महाराज की विशेष आराधना, पूजा आराधना करने का प्रयत्न करना चाहिए। आज का दिन साधारण सरल नहीं है। मंगलवार का दिन हनुमान जी महाराज जो कि महादेव के ही ग्यारहवें रुद्र अवतार हैं, उनके लिए जाना जाता है। रोग, कर्ज, संकट, पीड़ा, दुख, दरिद्रता का नाश करने के लिए आप सभी को आवश्यक रूप से यह सरल से कार्य करने चाहिए। आप सभी के जीवन में दुख, दरिद्रता का चुटकी में अंत हो जाएगा। कैसे करना है, किस स्वरूप में करना है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहला, आप सभी को आराम से बड़े सरलतम तरीके से अगर आज घर पर जो हनुमान जी महाराज की प्रतिमा फोटो है वहाँ पर करते हैं तो अत्यधिक शुभ है, नहीं तो हनुमान जी के मंदिर में भी आप कर सकते हैं। आप सभी को जो है लाल कलावा अर्थात जो आज का रंग माना जाता है ना, वह लाल रंग का माना जाता है। लाल रंग की धातु का प्रयोग आज के दिन बहुत शुभ माना जाता है। लाल चंदन का पानी शिवलिंग पर चढ़ाने से बहुत लाभ होता है। आज के दिन मंगल ग्रह की स्थिति कुंडली में कमजोर होती है तो व्यक्ति क्रोधी, उग्र स्वभाव, मांगलिक दोष, रक्तजनित परेशानियों से घिरता रहता है। ऐसी स्थिति में आज के दिन सरल सरल से कार्य बहुत लाभ देते हैं। जैसे कि गुरुजी प्रथम उपाय बताते हैं, आप बेलपत्र ले लीजिए। एक बेलपत्र में आप बेलपत्र की जो डंडी होती है ना, उसे तोड़ लीजिए। फिर आपको बेलपत्र में 108 बार उसी टूटी हुई बेलपत्र से एक एक बिंदी बना ली है। कैसे बनानी है? Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करना है और एक बिंदी बनानी है। दोबारा Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करना है, बिंदी बनानी है। इस तरह से लाल चंदन की आपको बिंदी बना लेनी है टूटी हुई डोंड से उस बेलपत्र के ऊपर। और लाल चंदन की महत्वता आज बहुत अधिक कही गई है। अपनी मनोकामना कहते हुए शिवलिंग पर जो समर्पित कर देता है देर रात तक, भले ही घर का शिवलिंग हो या किसी शिवालय में शिवलिंग विराजमान हो, तो कष्ट मिट जाते हैं, पीड़ा सदा सर्वदा के लिए खत्म हो जाती है। तो आज देर रात तक इस कार्य को कर सकते हैं। साथ ही आज दीपक का उपाय बहुत अधिक सुख देता है, क्योंकि हनुमान जी महाराज प्रत्यक्ष देवता हमारे आसपास विद्यमान देवता के रूप में विराजमान हैं। तो देर रात्रि तक आज आप किसी हनुमान जी के मंदिर में या घर के मंदिर में इस उपाय को कर सकते हैं। यह उपाय एक सिद्ध उपाय की तरह कार्य करता है। आपको आज कलावा लेना है, अर्थात मौली लेनी है। मौली जो वस्त्र रूप में हम भगवान जी को समर्पित करते हैं, हर घर में होती है, वही कलावा आपको लेना है। कलावा आपको जो है पूर्ण रूप से चार बातियों का निर्माण कर लेना है। एक आटे का दीपक ले लीजिए या माटी का ले लीजिए, इच्छा आपकी है। आप कलावा ले लीजिए। उसके बाद जो है कलावे को पूर्ण रूप से चार बाती का स्वरूप दे दीजिए। यह चारों बातियाँ धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को प्रेजेंट करती हैं, रिप्रेजेंट करती है। ऐसे में चार बाती में आप चाहें तो घी डालें, घी का भी हनुमान जी मान्य करते हैं। तेल का तेल जो है वह भी मान्य होता है, तिल्ली का तेल भी मान्य होता है। तो वह आपको उस दीपक के अंदर डाल लेना है। उसके बाद आप सभी हनुमान जी महाराज के मंदिर में या घर के ही मंदिर में हनुमान जी के समक्ष ओम राम दूताय नमः या राम जी के सरल से मंत्र का जाप करते हुए, क्योंकि राम जी की आराधना से हनुमान जी प्रसन्न होता आते हैं। जय श्री राम, जय श्री राम कहते हुए यह दीप प्रज्वलित कर सकते हैं या ओम राम दूताय नमः कह सकते हैं। यह दीपक आपको लगा देना चाहिए। फिर इसमें आप सभी एक लौंग डालते हैं जोड़े सहित तो अत्यधिक शुभ इसे माना जाता है। अब यह दीपक प्रज्वलित कर दीजिए। अब अपने घर के ही मंदिर में आप सभी बैठकर एक जो है जो अगर मंत्र जाप कर रहे हैं तो आवश्यक रूप से आप सभी को आसन का चुनाव करना चाहिए। साथ ही आप सभी को विशेष तौर पर एक जल का लोटा भी रखना चाहिए। भगवान जी को गुड़ चने का भी आपको भोग लगाना चाहिए आज देर रात्रि तक। उसके बाद अपने रोग, कर्ज, पीड़ा, संकट का भान करते हुए आप सभी को आज देर रात्रि या तो आप किसी भी सरल से मंत्र जैसे ओम राम दूताय नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, नहीं तो एक सरल सा मंत्र आपको दे रही हूँ, गुरु जी द्वारा बताया गया है। यह समस्त रोग का नाश करता है, कष्ट पीड़ा मिटाता है और शत्रुओं का भी नाश करता है। मंत्र इस तरह से है: ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्वशत्रु संहाराय सर्ववशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। इस मंत्र का आप 108 बार जाप करने का प्रयत्न करें, अर्थात एक माला का प्रयत्न करें जाप करने का। अगर आपसे 108 बार नहीं हो पाता एक माला तो आप कम भी कर सकते हैं, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन बार भी जाप करने में कोई दिक्कत नहीं है, फल आपको मिलना ही है। नौकरी लगेगी, विवाह होगा, संतान सुख होगा, रोग कर्ज माफ होगा और जो चाहेंगे आप इस सरल से उपाय को प्राप्त कर लेंगे करने से। तो इस तरह से आपको देर रात्रि तक आज यह उपाय करके देखना है, अनंत गुना फलों की आपको प्राप्ति होगी। इस तरह से यह प्रथम उपाय है जो देर रात्रि घर में करते हैं या किसी मंदिर में करते हैं तो आपको लाभ होना ही है। खाली हाथ ना करें, हनुमान जी को कुछ विशिष्ट वस्तुओं का भोग लगाएं, गुड़ का भोग लगा सकते हैं, तुरंत आपको फलों की प्राप्ति होगी। यह बात हो गई दो उपाय की। बात कर लेते हैं सरल सरल से तीसरे उपाय की। आज के दिन जो है विशेष तौर पर नमक का उपाय, कपूर का उपाय, फिटकरी का उपाय बहुत लाभ देता है। तो आप सभी को एक नमक का एक जो है एक चुटकी नमक ले लेना है, एक कटोरी में रख लेना है। कांच की कटोरी हो इस बात का ध्यान रखें, कांच की कटोरी हो, गिलास हो, कोई सा भी हो चलेगा। साथ के साथ आप सभी जानते होंगे दुकान के लिए खास तौर पर वृद्धि के लिए, घर में बरकत के लिए उस उपाय को हमेशा पंद्रह दिन में कर लेना चाहिए। इस कार्य को पंद्रह दिन करना है, फिर प्रवाहित कर देना है, पंद्रह दिन बाद और कर लेना है। आपको एक चुटकी नमक लेना है, कांच की वस्तु में रखना है और सात कपूर के टुकड़े, कितने? सेवन कपूर के टुकड़े।
दो फिटकरी, ठीक है, फिटकरी के दो टुकड़े कर लीजिए और किसी भी पंसारी की दुकान में ये मिल जाते हैं, पूजा पाठ की दुकान में। सात कपूर के टुकड़े, दो फिटकरी, एक चुटकी नमक घर के किसी भी स्थान पर किसी भी दिशा में आप सभी को आज के दिन रख देना है। दुकान पर भी रख सकते हैं, आपने देखा होगा दुकान में कई भक्तजन इसे रख कर छोड़ते भी हैं, रख देते हैं। उसके बाद जो है आप सभी पंद्रह दिन इसे रख कर देखिए। उसके बाद जो है किसी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दीजिए या पीपल वृक्ष की जड़ में छोड़कर आ सकते हैं। व्यापार में वृद्धि होती है, कष्ट संकट पीड़ा करते हैं और सदा सर्वदा के लिए खुशियों के भंडार भर जाते हैं। तो देर रात्रि तक इस कार्य को भी कर सकते हैं। आपसे कुछ भी करते नहीं बनता है तो साधारण सरल तरीके से हनुमान जी के महाराज के नाम का दीपक लगाएं, विधि विधान से पूजा करें और साथ ही आवश्यक रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करें। रोग कर्ज मुक्ति पूर्ण रूप से हो यह प्रार्थना करते हुए सरल सा उपाय करें। साथ के साथ आज देर रात्रि तक घर पर विराजमान शिवलिंग है तो वहाँ पर आप सभी को सरलतम तरीके से ऋण मुक्तेश्वर महादेव का नाम लेकर मसूर की दाल जरूर से शिवलिंग पर समर्पित करनी चाहिए। लाल रंग की मसूर की दाल परम सुख प्रदान करती है जो भक्त शिवलिंग पर समर्पित करता है। साथ ही आज कर्ज मुक्ति के लिए बट वृक्ष के नीचे, जो कि श्री हरि विष्णु के स्वरूप के रूप में माना जाता है, बट वृक्ष की जड़ में लौंग का भोग लगाकर एक गोल बाती का दीपक प्रज्वलित कर देने से भी सदा सर्वदा के लिए सब परेशानी खत्म हो जाती है और संकट खत्म होते हुए जो भारी कर्ज चल रहा है, पैसा गलत जगह पर खर्च होता है, वह नहीं होगा और आपके काम बनने आरंभ हो जाएंगे। तो इस तरह से आप सभी को हनुमान जी के इन सरल से उपायों में से चुनकर उपाय करके देखिएगा विश्वास से। हनुमान जी महाराज कलयुग में प्रत्यक्ष देवता के रूप में हैं। हनुमान जी के मंदिर में जाकर पान का बीड़ा भी अगर आज के दिन समर्पित कर कर आते हैं तो भी अत्यधिक सुखों की प्राप्ति होती है। इस तरह जानकारी थी, उपाय थे, मैंने बताने का प्रयत्न किया। जय श्री राधे, हर हर महादेव।